नमस्कार दोस्तों, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। Nta ugc net hindi की तैयारियां हम कर रहे हैं और इसके अंतर्गत हमने आदिकाल के जो महत्वपूर्ण टॉपिक्स थे उनको क्लियर कर लिया है। आज हम पढ़ेंगे आदिकाल के जो mahatvapoorn prashn हैं उनके बारे में कि कौन-कौन से प्रश्न आदिकाल से संबंधित बनते हैं। तो दोस्तों ये प्रश्न सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बेहद उपयोगी हैं, तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं बिना देर किए इस लेक्चर की। सबसे पहला प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने आदिकाल को कितने प्रकरणों में विभाजित किया है? तो दोस्तों इस तरीके से भी अब प्रश्न पूछे जाने लगे हैं कि कुछ एक या तो पंक्तियां दी जाती हैं या तो ये पूछ लिया जाता है कि जो शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास है उसमें कितने प्रकरण हैं, तो हमें वो भी जानकारी होनी चाहिए। तो देखिए दोस्तों जो आदिकाल से संबंधित जो इसमें प्रकरण हैं दोस्तों वो कितने हैं, आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर इन प्रश्नों का उत्तर वहां पर भी बता सकते हैं। तो चलिए मैं आपको इसका आंसर बता देता हूं। इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो है ऑप्शन बी चार। तो उनमें सबसे पहला आता है सामान्य परिचय का, दूसरा है अपभ्रंश काव्य, तीसरा देशभाषा काव्य और चौथा है फुटकल रचनाएं। दोस्तों इससे संबंधित एक और प्रश्न बनता है कि जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने वीरगाथा काल कहा है तो वो किस प्रकरण में कहा है? तो उन, उन्होंने वो कहा है दोस्तों आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपना जो तीसरा प्रकरण है उसमें। क्लियर है दोस्तों? चलिए अब हम प्रश्न नंबर दूसरा देख लेते हैं। ये कहते हैं कि सिद्धों में प्रचलित महामुद्रा से क्या अभिप्राय है? तो दोस्तों महामुद्रा से क्या अभिप्राय है ये हमने अपनी पीछे वाली वीडियो में जब हम sidh sahitya के बारे में पढ़ रहे थे वहां पर हमने अच्छे से इसको डिस्कस कर लिया था। चलिए ऑप्शन देख लेते हैं कि क्या क्या है। सिद्धि हेतु आसन का एक रूप, सिद्धि हेतु की जाने वाली क्रिया, या सिद्धि प्राप्ति हेतु स्त्री संसर्ग, या फिर सिद्धि प्राप्ति हेतु स्त्री से विरक्ति। तो दोस्तों ये चार ऑप्शन है आपके सामने। देखिए सिद्धि हेतु आसन का एक रूप, तो वो महामुद्रा ये भी नहीं होगा, तो आप इसका आंसर भी बता सकते हैं। और चलिए मैं आपको इसका आंसर बता देता हूं। इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा सिद्धि प्राप्ति हेतु स्त्री संसर्ग। क्लियर है दोस्तों? तो ये देखिए क्या कहते हैं कि सिद्धि प्राप्ति हेतु स्त्री संसर्ग, तो इससे क्या अभिप्राय है, जो sidh sahitya है या जो सिद्ध थे उस समय जो दोस्तों बुराइयां एक तरीके से उसमें चोरत्व को प्राप्त करना है तो आपको स्त्री का भोग करना ही होगा। तो इसीलिए सिद्धि प्राप्ति हेतु स्त्री संसर्ग को ही इन्होंने क्या कहा, महामुद्रा। क्लियर है दोस्तों? ये था दूसरा प्रश्न। अगला प्रश्न देखिए, संदेशड़हु सविथरहु पई मई कणहु न जाई, जे कालंगुली मुंदड़ई सो बांडही समाई। तो इन पंक्तियों के रचनाकार कौन हैं? तो दोस्तों कई बार ये पंक्तियां भी एग्जाम में पूछ ली जाती है आदिकाल से संबंधित, इसके बारे में भी हमें जानकारी होनी चाहिए। देखिए ऑप्शन ए है अब्दुल रहमान अधमान। देखिए कई जगह इनका नाम मिलेगा आपको अब्दुल रहमान, ठीक है, लेकिन इनका जो नाम है अब्दुल रहमान या अधमान। दूसरा है विमल सूरी, तीसरा है दामोदर भट्ट और ऑप्शन जो चौथा है दोस्तों वो है हेमचंद्र। तो ये पंक्तियां किसकी हैं?
दोस्तों ये जो पंक्तियां हैं ये हैं अब्दुल रहमान की। तो अब्दुल रहमान की जो प्रमुख रचना है दोस्तों वो कौन सी है? संदेश रासक। तो ये क्या है? ये एक खंड काव्य है। तो इसके बारे में भी हमें जानकारी होनी चाहिए, जिसमें विक्रमपुर की वियोगिनी के विरह की कथा बताई गई है। क्लियर है दोस्तों? अगला प्रश्न है सही अनुक्रम बताओ। तो इसमें देखिए सबसे पहले है दोहा कोश, फिर संदेश रासक, श्रावकाचार, कीर्तिलता। तो आपने इसमें से सही अनुक्रम बताना है दोस्तों कि सही अनुक्रम कौन सा है। तो चलिए इसका उत्तर देख लेते हैं। इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो है दोहा कोश, श्रावकाचार, संदेश रासक और कीर्तिलता। तो दोहा कोश देखिए किसकी है? सरप्पा की है। ठीक है, सरप्पा कब थे? सात सौ उनहत्तर के आसपास विद्यमान थे। क्लियर है ना? उसके बाद देखिए जो श्रावकाचार है वो नौ सौ तैतीस में लिखी गई है, संदेश रासक बारहवीं और तेरहवीं शताब्दी के बीच में है, और कीर्तिलता जो है दोस्तों वो विद्यापति की है, जो चौदहवीं शताब्दी के आसपास विद्यमान थी। क्लियर है? तो ये था दोस्तों चौथा प्रश्न। अगला हम प्रश्न देख लेते हैं कि हजारी प्रसाद द्विवेदी का ग्रंथ इनमें से कौन सा नहीं है। तो दोस्तों ये प्रश्न भी बहुत महत्वपूर्ण है। यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूज हो सकते हैं कि हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी भाषा का उद्भव और विकास, हिंदी साहित्य उद्भव और विकास, या फिर हिंदी साहित्य का आदिकाल। तो दोस्तों ये तीन इनमें से हजारी प्रसाद द्विवेदी के हैं, लेकिन एक ग्रंथ नहीं है, वो आपने बताना है। तो चलिए मैं इसका आपको आंसर बता देता हूं। इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा हिंदी भाषा का उद्भव और विकास। तो आपने इसको इस तरीके से याद रखना है दोस्तों कि जो आचार्य राम सॉरी जो हजारी प्रसाद द्विवेदी थे दोस्तों, उन्होंने क्या लिखा है? साहित्य साहित्य साहित्य। जहां तीनों जगह क्या है देखिए, हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य उद्भव और विकास, और हिंदी साहित्य का आदिकाल। तो ये क्या है? ये है हिंदी भाषा का उद्भव। तो ये किसका ग्रंथ है दोस्तों? ये है उदय नारायण तिवारी का। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला है हिंदी शब्द सागर की भूमिका में शुक्ल का इतिहास मूलतः किस नाम से प्रकाशित हुआ? तो देखिए ये प्रश्न भी कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि जो हिंदी शब्द सागर की भूमिका में शुक्ल का इतिहास है वो किस नाम से प्रकाशित हुआ है। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर आपकी समझ के अनुसार क्या होना चाहिए, आप ये भी मुझे बता सकते हैं। देखिए हिंदी साहित्य का इतिहास, हिंदी साहित्य का इतिहास यहाँ पर दो बार हो गया है, तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो है हिंदी साहित्य का विकास। क्लियर है? इसका जो सही आंसर है वो क्या है? हिंदी साहित्य का विकास। अगला जो प्रश्न है, हिंदी साहित्य का अतीत, हिंदी साहित्य का अतीत के लेखक कौन हैं? तो दोस्तों ऑप्शन है श्याम सुंदर दास, गणपति चंद्र गुप्त, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र और विश्वनाथ प्रसाद त्रिपाठी। तो ये इसके विकल्प हैं दोस्तों, विश्वनाथ त्रिपाठी ये इसके विकल्प हैं दोस्तों।
अब हम देख लेते हैं कि इसका सही आंसर क्या होगा। जो इसका सही आंसर होगा दोस्तों, आपने कंफ्यूज नहीं होना है विश्वनाथ त्रिपाठी और मिश्र में। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा विश्वनाथ प्रसाद मिश्र। जबकि विश्वनाथ त्रिपाठी का जो हिंदी साहित्य का कौन सा इतिहास है, सरल इतिहास इन्होंने लिखा है। गणपति चंद्रगुप्त की बात करें दोस्तों तो गणपति चंद्रगुप्त ने लिखा है हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास और श्याम सुंदर दास का है दोस्तों हिंदी भाषा का विकास। क्लियर है दोस्तों? तो ये था प्रश्न नंबर सात। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं कि जैन कवि पुष्पदंत जो थे वो पहले किस संप्रदाय के अनुयायी थे? तो जैन कवि जो पुष्पदंत हुए हैं दोस्तों वो पहले किस संप्रदाय के अनुयायी थे? वैष्णव, श्री संप्रदाय, वल्लभ संप्रदाय या फिर शैव संप्रदाय। तो इसके बारे में भी, इसके बारे में भी हमने दोस्तों पढ़ लिया था। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो है शैव संप्रदाय। वो पहले क्या थे? शैव थे और बाद में वो जैन हो गए थे। क्लियर है दोस्तों? अगला जो प्रश्न है देखिए, हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ की परंपरा में काल विभाजन का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? देखिए, कालानुक्रम पद्धति किसने अपनाई थी? किसने अपनाई थी? आप मुझे ये कमेंट सेक्शन में जाके बता सकते हैं। तो चलिए, इसका जो राइट आंसर दोस्तों वो है ग्रियर्सन। तो जो ग्रियर्सन और मिश्र बंधु थे दोस्तों, उन्होंने क्या अपनाई थी? जो कालानुक्रम पद्धति थी उसको उन्होंने अपनाया था। क्लियर है दोस्तों? अगला प्रश्न देख लेते हैं, कालक्रम अनुसार इसमें रखने को कह रहे हैं। देखिए, हिंदी साहित्य का इतिहास, हिंदी भाषा का विकास, हिंदी काव्य धारा, हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास। तो इन रचनाओं को हमने क्रम वाइज रखना है। तो इसका सही आंसर देख लेते हैं दोस्तों क्या है। इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो है ऑप्शन डी, हिंदी भाषा का विकास। किसके द्वारा रचित है दोस्तों? ये है श्याम सुंदर दास के द्वारा, 1924 में लिखा गया था। और हिंदी साहित्य का इतिहास था उन्नीस सौ उनतीस में। तो ये कब लिखा गया था दोस्तों? उन्नीस सौ उनतीस में। अगला है देखिए हिंदी काव्यधारा। तो हिंदी काव्यधारा किसकी रचना है दोस्तों? ये है पंडित राहुल सांकृत्यायन की, इन्होंने लिखा था इसको 1944 में। जबकि हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास डॉक्टर बच्चन सिंह बच्चन सिंह ने लिखा दोस्तों। ये कब लिखा है? ये लिखा है उन्नीस सौ छियानवे में। क्लियर है दोस्तों? अगला हम देख लेते हैं कि आदिकाल को शून्यकाल किसने कहा है। तो दोस्तों आदिकाल के नामकरण से बहुत सारे प्रश्न पूछ लिए जाते हैं कई बार एग्जाम में, तो इसके बारे में भी हमें थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए। ठीक है, तो देखिए महावीर प्रसाद द्विवेदी, मिश्र बंधु, राहुल सांकृत्यायन या गणपति चंद्र गुप्त। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो है गणपति चंद्र गुप्त। राहुल सांकृत्यायन ने नाम दिया था दोस्तों सिद्ध सामंत काल, जबकि मिश्र बंधुओं ने नाम दिया प्रारंभिक काल, और महावीर प्रसाद द्विवेदी ने क्या नाम दिया था दोस्तों? बीजवपन काल। क्लियर है दोस्तों? और आदिकाल को आदिकाल जो नाम दिया था ये किसने दिया था? ये दिया था हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। क्लियर है दोस्तों? तो ये थे नामकरण से संबंधित प्रश्न। अगला जो प्रश्न है दोस्तों वो है फागु काव्य कौन सा है? वर्ण रत्नाकर, वसंत विलास, उक्ति व्यक्ति प्रकरण या फिर राउलवेल। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो है बसंत विलास। तो वसंत विलास दोस्तों ये फागु काव्य है और यह चौरासी छंदों में रचित क्या है, एक श्रृंगारिक काव्य है। क्लियर है दोस्तों? कितने छंद हैं इसमें? चौरासी छंद हैं, बसंत विलास, फागु काव्य। क्लियर है? देखिए, अगला जो प्रश्न है, हिंदी के विधेयवादी साहित्य इतिहास के आदिम प्रवर्तक शुक्ल जी नहीं ग्रियर्सन हैं, यह कथन किसका है? देखिए, हिंदी के जो विधेयवादी पद्धति थी, ठीक है, साहित्य इतिहास के आदिम प्रवर्तक शुक्ल जी नहीं ग्रियर्सन है। कौन कहता है ये चीज? नलिन विलोचन शर्मा, हजारी प्रसाद द्विवेदी, विनय मोहन शर्मा या श्याम सुंदर दास। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों option A, Nalin Vilochan Sharma. Clear है? अगला जो प्रश्न है दोस्तों वो है, बुल्हर पृथ्वीराज रासो को क्या मानते हैं? देखिए, पृथ्वीराज रासो की प्रामाणिकता से संबंधित ये प्रश्न है दोस्तों, इससे भी प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। ये इसको प्रामाणिक मानते हैं, अर्ध प्रामाणिक या अप्रमाणिक या मुक्तक रूप में। तो चार जो मत हैं पृथ्वीराज रासो के बारे में, तो बुहलर किस मत के साथ जाते हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा अप्रमाणिक, क्योंकि बुलर ने ही सबसे पहले क्या किया था, इसको अप्रमाणिक सिद्ध करने की कोशिश इन्होंने की थी। क्लियर है दोस्तों? अगला जो प्रश्न है देखिए वो है, गार्सदतासी ने अपने ग्रंथ में सर्वप्रथम किस कवि को रखा है? देखिए, गार्सदतासी का जो ग्रंथ था इस्तवार द ल लिटरेचर एंदुए हिंदुस्तानी, तो उसमें इन्होंने क्या किया था कि जो कवि थे उनको अंग्रेजी वर्णमाला के क्रमानुसार रखा था, ठीक है। तो उसमें इन्होंने सबसे पहले किस कवि को वर्णित किया था, है ना? अंगद, अमीर खुसरो, आसगु या अकरम फैज। तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका जो सही आंसर होगा वो होगा अंगद। देखिए, जो आसगु, जो सॉरी, जो अमीर खुसरो और अकरम फैज है, इनको किसने रखा था? मिश्र बंधुओं ने। अपने जो प्रारंभिक काल के उनमें 19 जो कवियों में शामिल कौन थे? ये अमीर खुसरो और अकरम फैज, ठीक है। जबकि अंगद क्या है, गारसदतासी के ग्रंथ में पहले कवि हैं। क्लियर है दोस्तों? अगला है देखिए, वीरगीत परंपरा का प्राचीनतम ग्रंथ कौन सा है? तो वीरगीत परंपरा का सबसे पुराना ग्रंथ ये बताना है, पृथ्वीराज रासो, खुमान रासो, परमाल रासो या बीसलदेव रासो। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो है बीसलदेव रासो। तो इसलिए इसको क्या कहा जाता है, गेय काव्य कहा जाता है। तो बीसलदेव रासो के रचयिता कौन है दोस्तों? नरपति नाहलह। और इसकी जो नायिका है उसका नाम क्या है? राजमती। तो क्लियर है दोस्तों? अगला जो प्रश्न है देखिए, हिंदी में रास परंपरा की प्रथम कृति है। तो हिंदी में जो प्रथम रास परंपरा की कृति देखिए, उपदेश रसायन रास, संदेश रासक, भरतेश्वर बाहुबली रास या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा भरतेश्वर बाहुबली रास। देखिए, अगर पूछा होता अपभ्रंश में, ठीक है, तब होना था इसका, या फिर जैन परंपरा में उसमें आना था इसका उपदेश रसायन रास, अगर अपभ्रंश की पूछा होता रास परंपरा का, ठीक है। लेकिन इसमें हिंदी में पूछा है दोस्तों, तो इसमें होगा भरतेश्वर बाहुबली रास। क्लियर है? अगला जो प्रश्न है दोस्तों, वास्तुकलात्मक सौंदर्य किस रास काव्य परंपरा के काव्य परंपरा में अभिव्यक्त हुआ है? देखिए, वास्तुकलात्मक सौंदर्य उपदेश रसायन रास, रेवंतगिरी रास, नेमिनाथ रास या फिर स्थूलिभद्र रास। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो है रेवंतगिरी रास। तो किस ग्रंथ में हुआ दोस्तों? रेवंतगिरी रास में। क्लियर है दोस्तों?
अगला प्रश्न देख लेते हैं, केवल अतीत ही वर्तमान को प्रभावित नहीं करता, वर्तमान भी अतीत को प्रभावित करता है, यह कथन किसका है? देखिए, ये कह रहा है कि अतीत ही वर्तमान को प्रभावित नहीं करता, वर्तमान भी अतीत को क्या करता है, प्रभावित करता है। यह कथन किसका है? शुक्ल, इलियट, श्याम सुंदर दास या लुकाच? तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो है ऑप्शन बी, इलियट। क्लियर है? तो ये कहते हैं कि अतीत ही वर्तमान को प्रभावित नहीं करता, वर्तमान भी अतीत को प्रभावित करता है। क्लियर है दोस्तों? अगला जो प्रश्न है वो है, गोरखनाथ अपने युग के सबसे महान धर्म के नेता थे, यह कथन किसका है? विजयदेव सॉरी हजारी प्रसाद द्विवेदी, विजयदेव नारायण शाही, गणपति चंद्र गुप्त या फिर धीरेन्द्र वर्मा। तो किसने कहा था दोस्तों? या फिर आपको इस तरीके से भी ये प्रश्न पूछा जा सकता है कि गोरखनाथ अपने युग के सबसे बड़े नेता थे। तो ये मैंने आपको पढ़ाया भी था, ये है हजारी प्रसाद द्विवेदी। क्लियर है दोस्तों? अगला जो प्रश्न है देखिए वो है, आठवीं शताब्दी के कवि नहीं है। तो इनमें से आपने देखना है कि आठवीं शताब्दी में कौन नहीं थे, सरप्पा, शबरप्पा, हेमचंद्र या स्वयंभू। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा हेमचंद्र। देखिए सरप्पा, शबरप्पा और स्वयंभू ये आठवीं शताब्दी में तीनों विद्यमान थे, जबकि हेमचंद्र जो थे वो इनका जन्म कब हुआ है? दस सौ अठासी में। क्लियर है दोस्तों? तो ये इसमें नहीं होंगे। अगला जो प्रश्न है दोस्तों, देश भाषा में लिखी प्रथम रचना विद्यापति की पदावली है, अतः हिंदी का प्रथम कवि विद्यापति को ही माना जाना चाहिए, यह कथन किसका है? डॉक्टर बच्चन सिंह, डॉक्टर नगेंद्र, आचार्य रामचंद्र शुक्ल या गणपति चंद्र गुप्त। तो विद्यापति की पदावली है, अतः हिंदी का प्रथम कवि विद्यापति को ही मानना चाहिए, ये किसने कहा था? तो ये कथन है दोस्तों डॉक्टर बच्चन सिंह का। क्लियर है? अगला जो प्रश्न है दोस्तों वो है, हिंदू समाज में नीची से नीची समझी जाने वाली जाति भी अपने से नीची एक और जाति ढूंढ लेती है, यह कथन किसका है? तो दोस्तों ये प्रश्न भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिए हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामकुमार वर्मा, बच्चन सिंह या रामवृक्ष बेनीपुरी। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन ए, हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो उन्होंने कहा था कि भारत में क्या है, हिंदू समाज में कि अब नीचे से नीची समझी जाने वाली जाति भी क्या करती है, अपने से नीचे अपनी जाति ढूंढ लेती है। क्लियर है? अगला जो प्रश्न है दोस्तों, उक्ति व्यक्ति प्रकरण किस प्रकार की रचना है? श्रृंगार, व्याकरण या शब्दकोश या वीर काव्य। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा व्याकरण ग्रंथ। तो उक्ति व्यक्ति प्रकरण कैसा है? ये है व्याकरण ग्रंथ। क्लियर है? अगला प्रश्न है, 35 छंदों का लघु खंड काव्य है। देखिए 35 छंदों का सबसे छोटा लघु खंड काव्य तो कौन सा है दोस्तों? ये है जीवदया रास, रेवंत गिरी रास, नेमीनाथ रास या फिर चंदनबाला रास। तो इसके बारे में आपने बताना है दोस्तों कि कौन सा है जो 35 छंदों का है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, चंदनबाला रास। तो चंदनबाला रास किसने लिखा है दोस्तों? ये लिखा है आसगु ने। अगला जो प्रश्न है देखिए दोस्तों, अवहट्ट शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग मिलता है कीर्ति पताका में। दूसरा जो ऑप्शन है दोस्तों ये यहां पर गलत हो गया था, यहां पदावली लिखना था। और तीसरा है वर्ण रत्नाकर और चौथा है नाट्यशास्त्र। तो ये प्रश्न है दोस्तों कि अवहट्ट शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग कहाँ मिलता है? तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा वर्ण रत्नाकर। क्लियर है? तो कहां पर मिला था अवहट्ट शब्द का सब सर्वप्रथम प्रयोग? वर्ण रत्नाकर में। क्लियर है? अगला जो प्रश्न है देखिए, गुरु की मृत्यु पर कही अमीर खुसरो की पंक्ति है, कौन सी पंक्ति है जो उन्होंने अपने गुरु की मृत्यु पर कही थी? गोरी सोवे सेज पर मुख पर डारे केस, या फिर मोरा जोवना नवेलरा भयो है गुलाल, सुनी सेज डरावन लागे, चूक भई कुछ बसों ऐसी देश छोड़ भयो परदेसी। तो इन पंक्तियों में से कौन सी पंक्तियां दोस्तों जो अमीर खुसरो ने अपने गुरु की मृत्यु पर कही थी? तो इसका जो सही उत्तर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन ए, गोरी सोवे सेज पर मुख पर डारे केस। क्लियर है? अगला जो प्रश्न है दोस्तों, सिद्धों में सर्वश्रेष्ठ विद्वान थे। तो सिद्धों में सर्वश्रेष्ठ विद्वान कौन माने जाते हैं दोस्तों? ऑप्शन है देखिए, लुईपा, डोम्भिपा, कणहप्पा या शरप्पा, सॉरी शबरप्पा। क्लियर है दोस्तों? इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो है ऑप्शन सी, कणहप्पा। तो देखिए कणहप्पा जो थे वो क्या थे? सर्वश्रेष्ठ थे। लेकिन जो लुईपा थे, लुईपा क्या थे? वो उनका स्थान सबसे प्रथम था। क्लियर है? तो यहां पर कंफ्यूज नहीं होना है। जो लुईपा थे उनका पहला स्थान माना जाता है, ठीक है, लेकिन जो कणप्पा थे वो सर्वश्रेष्ठ विद्वान थे, ज्ञानी थे। क्लियर है? अगला जो प्रश्न है, शिव सिंह की वीरता और उदारता का चित्रण करने वाली रचना है कीर्ति लता, कीर्ति पताका, पदावली या फिर ए या बी दोनों। तो ये मैंने आपको बता भी दिया था उस दिन दोस्तों कि कीर्ति लता और कीर्ति पताका इनमें किस चीज का वर्णन है। तो चलिए इसका सही आंसर देख लेते हैं क्या होगा। इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा कीर्ति पताका। तो उसमें शिव सिंह की वीरता और उदारता का चित्रण मिलता है। क्लियर है दोस्तों? तो इनकी जो भाषा क्या है कीर्ति लता और कीर्ति पताका की, इनकी भाषा है अवहट्ट, जबकि पदावली की भाषा क्या है? मैथिली। क्लियर है दोस्तों? अगला जो प्रश्न देखिए वो है विद्यापति को रहस्यवादी किसने कहा? तो विद्यापति को रहस्यवादी किसने कहा है दोस्तों? ये प्रश्न भी कई बार पूछ लिया जाता है एग्जाम में कि विद्यापति को रहस्यवादी किसने माना है? बाबू ब्रजनंदन सहाय, श्याम सुंदर दास, द्विवेदी या नगेंद्र नाथ गुप्त। तो इसके लिए मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी दोस्तों, इसको याद रखने की। तो इसका जो सही आंसर क्या होगा पहले वो बता देता हूं आपको, फिर वो ट्रिक बताता हूं आपको। इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों नगेंद्र नाथ गुप्त। तो विद्यापति रहस्यवादी कवि माने हैं नगेंद्र नाथ गुप्त में। तो देखिए इनको हम याद किस तरीके से करते हैं, जो विद्यापति को रहस्यवादी मानते हैं। देखिए रहस्य क्या होता है? गुप्त होता है ना, ठीक है। और मैंने ट्रिक ये बताई थी, गिरिगुप्त मिश्री, मिश्री से क्या था? जनार्दन मिश्र, गिरी से था जॉर्ज ग्रियर्सन और गुप्त से नागेंद्रनाथ गुप्त। और गुप्त से क्या याद रखेंगे? रहस्यवादी। और इसके साथ ही दूसरा प्रश्न देखिए कैसे आप याद कर सकते हैं दूसरी चीज को इसको, कि जो ये कहते हैं कि जो विद्यापति थे वो क्या थे? भक्त कवि थे। तो भक्त कृष्ण से आपने याद रखना कि कृष्ण के क्या थे? भक्त थे। देखिए ये ऊपर के जो तीन ऑप्शन हैं ये तीनों क्या मानते हैं? ये मानते हैं कि जो विद्यापति थे वो भक्त कवि हैं। देखिए बाबू ब्रजनंदन सहाय, श्याम सुंदर दास और हजारी प्रसाद द्विवेदी, इनको याद रखने की ट्रिक क्या है दोस्तों? इनको याद इस तरीके से रखेंगे आप कि ब्रज के श्याम के भक्त हजार, ब्रज के श्याम के भक्त हजार, हजार से हजारी प्रसाद द्विवेदी, भक्त से जो इसको भक्त मानते हैं, ठीक है, और श्याम से श्याम सुंदर दास और ब्रज से ब्रजनंदन सहाय। तो इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हैं दोस्तों कि ब्रज के श्याम, ब्रज के श्याम के भक्त हजार। क्लियर है? तो इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हैं। और जो लोग इसको श्रृंगारी मानते हैं तो श्रृंगारी मानने वालों में से हरे राम, हरे का मतलब है हर प्रसाद शास्त्री और हरे राम मतलब जितने भी राम हैं बाकी, ठीक है, राम वृक्ष बेनीपुरी, रामचंद्र शुक्ल और रामकुमार वर्मा। लेकिन इसके साथ ही साथ सुभद्रा झा, वो भी क्या मानते हैं कि ये जो विद्यापति हैं वो कैसे हैं? श्रृंगारी कवि हैं। क्लियर है दोस्तों? अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्रमानुसार रखो। तो इसमें देखिए सबसे पहले है हेमचंद्र, वररुचि, विद्यापति या अमीर खुसरो, इनको हमने क्रम अनुसार रखना है। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन बी। तो वररुचि सातवीं शताब्दी में थे दोस्तों, हेमचंद्र दस सौ अठासी में, अमीर खुसरो बारह सौ तिरपन और विद्यापति तेरह सौ पचास से लेकर के चौदह सौ पचास। क्लियर है? तो ये इसका सही क्रम है दोस्तों। अगला जो प्रश्न है, हिंदी काव्य धारा किसकी रचना है? ये प्रश्न हमने पीछे भी कर लिया था दोस्तों, अगर आपने वहां पर ध्यान दिया होगा तो हिंदी काव्यधारा जो रचना है वो है पंडित राहुल सांकृत्यायन जी की। क्लियर है दोस्तों? अगला जो प्रश्न है, भला हुआ जो मारिया पंक्ति किसकी है? तो ये पंक्तियां बेहद महत्वपूर्ण है दोस्तों, कई बार एनटीए के एग्जाम में पूछ ली जाती हैं, इसको आप ध्यान से देखिएगा। कणप्पा, सरप्पा, विद्यापति या फिर हेमचंद्र। तो इसका जो सही आंसर दोस्तों वो है हेमचंद्र। विद्यापति और हेमचंद्र में इसमें कंफ्यूज नहीं होना है कि किसकी है, ये हेमचंद्र की ही पंक्तियां हैं। क्लियर है दोस्तों? अगला जो प्रश्न है देखिए, भरत मुनि ने नाट्यशास्त्र में अपभ्रंश नाम न देकर लोक भाषा को क्या कहा है? तो भरत मुनि ने अपभ्रंश को क्या नाम दिया था? देखिए, देशभाषा, अभीरी या पुरानी अपभ्रंश, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो भरत मुनि ने क्या कहा था नाट्यशास्त्र में? तो उन्होंने कहा था इसको देश भाषा। क्लियर है दोस्तों? अभीरी किसने कहा था? दंडी ने कहा था। क्लियर है? ये तो हो गया प्रश्न नंबर चौंतीसवां। अब हम देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला है कि असत्य कथन बताओ। आलाखंड को सर्वप्रथम 1865 में चार्ल्स इलियट ने प्रकाशित करवाया था। मुनि राम सिंह Jain sahitya में सर्वश्रेष्ठ रहस्यवादी कहे जाते हैं। शुक्ल के अनुसार कण्हप्पा पांडित्य और कवित्व में बेजोड़ थे। कविकुल तिलक विद्यापति की उपाधि नहीं है। तो ये चार कथन दिए गए हैं दोस्तों, असत्य कथन को हमने देखना है। तो देखिए बहुत सिंपल भी है और बहुत मुश्किल भी हो सकता है अगर पढ़ा नहीं होगा तो। क्लियर है दोस्तों? तो इसका जो सही आंसर होगा देखिए वो होगा ऑप्शन सी। तो ऑप्शन सी क्या कहता है कि शुक्ल के अनुसार कण्हप्पा पांडित्य और कवित्व में बेजोड़ थे। तो ये किसने कहा था? ये सांकृत्यायन जी ने ही कहा था, न कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। क्लियर है दोस्तों? तो आगे देखिए कि जो कविकुल तिलक है विद्यापति की उपाधि नहीं है, बिल्कुल सच्ची बात है। ये किसकी उपाधि है? ये है पुष्पदंत की उपाधि। क्लियर है दोस्तों? तो आप इस तरीके से इसको याद रख सकते हैं। अगला जो प्रश्न है देखिए, आदिकाल को अत्यधिक विरोधों और व्याघातों का काल किसने कहा है? तो आदिकाल को अत्यधिक विरोधों और व्याघातों का काल, देखिए ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है। श्याम सुंदर दास द्विवेदी जी या फिर महावीर प्रसाद द्विवेदी या फिर आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा हजारी प्रसाद द्विवेदी। उन्होंने कहा था इसको विरोधों और व्याघातों का काल। क्लियर है? अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, हिंदी में नक्शिक परंपरा का आरंभ किस रचना से माना जाता है? तो देखिए दोस्तों, नक्शिक परंपरा के बारे में बात कर रहे हैं कि नक्शिक परंपरा का आरंभ किस रचना से माना जाता है? जय मयंक जस चंद्रिका, ढोला मारूरा दूहा, राउलवेल या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा राउलवेल। तो ये इसका क्या है, राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, नाथों में रसायनी किसे कहा जाता है? तो नाथों में रसायनी किसे कहा जाता है दोस्तों? नागार्जुन, गोरखनाथ, चौरंगीनाथ या मल्ल्यार्जुन। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों, इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए नागार्जुन। तो इन्हें क्या कहा जाता था? इन्हें ही रसायनी कहा जाता था। क्लियर है? अगला प्रश्न देख लेते हैं, किस ग्रंथ में पांच हजार कवियों का विवरण है? तो देखिए क्या पूछ रहा है ये कि किस ग्रंथ में पांच हजार कवियों का विवरण है? शिव सिंह सरोज, हिंदी साहित्य का इतिहास, Mishra Bandhu Vinod, the modern vernacular literature of Hindustan. तो ये प्रश्न है दोस्तों, इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों देखिए वो होगा ऑप्शन सी मिश्र बंधु विनोद। शिव सिंह सरोज में कितने थे? लगभग एक सहस्त्र, एक हजार के आसपास है ना, आठ सौ कुछ, आठ सौ अठतीस। लेकिन जो हिंदी साहित्य का इतिहास है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का, उसमें एक हजार कवियों को रखा गया है। मिश्र बंधु विनोद में पांच हजार कवियों को रखा गया है। The modern vernacular literature of Hindustan, इसमें लगभग नौ सौ बावन कवियों कवियों को शामिल किया गया है। क्लियर है दोस्तों?
आखिरी प्रश्न देख लेते हैं कि अपभ्रंश की कड़वकबद्ध रचना कौन सी है। तो देखिए इसमें ऑप्शन है नयकुमार चरियु, स्वयंभू छंद, महापुराण या पयम चरियु, पौम चरियु। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन डी पौम चरियु। तो ये था दोस्तों आज की प्रश्नोत्तरी। I hope आपको बेहद पसंद आई होगी ये प्रश्नोत्तरी। अगर आपको अच्छा लगा वीडियो दोस्तों तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया।